कॉंग्रेस के पूरे उधायक निशेंग कुमार जेन ने भाजपा के सदस्ता अभियान को लेकर आरोप लगाये हैं कि उन्होंने कहा है कि भाजपा के नेता नंबर बढ़ाने के चकर में जिस तरह सदस्ता लोगों को दिला रहे हैं उसका जिता जाता उधारन है उनके मेल पर आया हुआ मैसेज क्या वह उपर है कमान में अपनी रैकिंग को अवल बताना चाहते हैं उन्होंने पत्रिकार वारता के दौरान कहा कि भाजपा हाई कमान को मध्य प्रदेश में सदस्ता अभियान की जाच करनी चाहिए इस आउसर पर प्रदेश मंत्री विरसी रग क्रदेश का नाम सामिन कर दिया एक हमारे प्ल्दीरतना करें कांग्रेस BOY में कर दिया की दिय कि निदा कोरस के ब주가는 कर्देश यह कंज्रczy कि प्रदेश कोum कउमेल्स के समदी न का नाम शामिए कर दिया तो जग यह कैसी मेंमर्शिप है तो मेरा आप लोगों के मात्यम से उनसे कहना है कि आप कि तरह इस प्रजेश की जंता को घुम्राय कर रहे हो और कांगरेशियों को निस काल पे आप इस तरह के काल आप मेंमर्शिप करा रहे हो तो इसका गलत है और निश्चित तोर पर या तो प्रदेस अत्यक जीट दोबारा प्रदेस अत्यक बनने के लिए कोई प्लानिंग में लगे हो या अपने नमबर बढ़ाने के बारतिये जनता पार्टी के नेताओं से संब्धे और कार करता हो वो बार्ट नमबर 21 में पहुंचने के बाद उसने कहा कि अधी तुम मेंबर नहीं बनोगे तो आपका नाम बाजपा के सदस्त नहीं बनेगी तो आपका लाड़ी वेना से नाम काड़ दिया जाएगा किसी को कहते हैं पेंजन बंद कर दी जाएगी दुरभागी देखिए भोपाल में एक प्रिंसिबल ने सिकायत की कि हमें बाजपा के लाएग सज्चा जिसकी विना सहमति कि उसे किसी भी दलका सदस्त बनाया जाएगी उसको पारुनी कारवाई करना चाहिए क्योंकि सदस्त बना हर आदमी का नजी अधिकार है जो जिस तरका स्ट्रेक्शन सदस्ट से बना चाहे उसे बनाए जाए किसी को कोई आपती नहीं होना चाहिए वगर में बिस्वास में आपसे मोबाइल है तो आर्थिय जलता पार्टी तो यह आपस में लोगों के बिस्वास की हत्या कर रही है कि आदमी एक उसरे को मोबाइल जबरन तो मत बनाओ जबरन तो मत बनाओ हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल